हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC CHSL के रिजल्ट के बारे में, क्या अपडेट है, उससे रिलेटेड क्या न्यूज़ पब्लिश की जा रही है, क्या जो न्यूज़ है वायरल हो रही है, जो रिजल्ट की डेट है वो कब है, कब आपका जो रिजल्ट है आ सकता है और कट ऑफ क्या जा सकती है। इसमें कैंडिडेट्स के बहुत सारे ये सवाल है कि मेरी कट ऑफ क्लियर होगी या नहीं होगी, और जिनके अटेम्प्ट्स कम हैं वो भी इस वीडियो को देखकर अपना फ़ायदा कर सकते हैं। और skill test की डेट क्या रह सकती है और कट OFF RANGE आपकी क्या रह सकती है, इस वीडियो में सारी चीज़ों पर बात करने वाला हूं। तो अगर आपने अभी तक चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को नहीं प्रेस किया है तो बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर से ज़रूर कर दीजिए। तो जैसा कि हम सब सभी लोग जानते हैं कि SSC CHSL के एग्ज़ाम काफ़ी समय पहले हो चुके हैं, लेकिन जो रिज़ल्ट है अभी तक आपका नहीं आया है। हम चलते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, वहाँ पर देखते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर क्या नोटिस आए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पर जो लास्ट अपडेट आया है, लास्ट नोटिस आया है, वो एमटीएस के टीयर टू का जो रिज़ल्ट है उससे रिलेटेड है, यानी कि SSC CHSL से रिलेटेड आपका कोई भी अपडेट इसके अंदर नहीं है। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ रिज़ल्ट डेट के बारे में, तो एसएससी ने अपने सारे रिजल्ट्स जो हैं आउट कर चुकी है, रिलीज़ कर चुकी है। अब जो रिज़ल्ट बचा है एसएससी के, वो SSC CHSL 2022 का ही है। और अब अगर मैं डेट के बारे में बात करता हूँ तो पाँच तारीख तक, पाँच तारीख तक या फिर आप कह लीजिए कि इस वीक के अंदर, इस वीक के अंदर जो है आपका रिज़ल्ट हंड्रेड परसेंट जो है पब्लिश कर दिया जाएगा। इस वीक के अंदर अभी आपके पाँच छः छः दिन हैं, तो इस वीक के अंदर आपका डेफिनेटली जो रिजल्ट है हंड्रेड परसेंट पब्लिश कर दिया जाएगा, बिल्कुल भी टेंशन ना लीजिए। अगर मैं बात करता हूँ कट ऑफ के लिए, तो कट ऑफ के लिए मैं आपको समझा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं, मैं आपको इस वीडियो में सारी चीज़ें बता दूंगा। पहले बात करते हैं हम कट ऑफ के बारे में।
कट ऑफ से पहले अटेम्प्ट्स अटेम्प्ट्स जिन भी कैंडिडेट के जो हैं कम हैं, वो क्या करें? अगर मान लीजिए कट ऑफ से उनका एक मार्क्स या फिर दो मार्क्स या फिर तीन मार्क्स ज़्यादा आते हैं तो क्या वो skill test की तैयारी करें या ना करें? तो बहुत से कैंडिडेट का ये सवाल है, क्योंकि कुछ कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो 62 करके आते हैं लेकिन उनकी एक्यूरेसी 100 परसेंट होती है, वो तुक्के उक्के नहीं मारते हैं। कुछ कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो पिछहत्तर करके आते हैं, उसके अंदर दो या तीन उन्होंने तुक्के मारे होते हैं, बाकी सब सही होते हैं। तो ये अटेम्प्ट्स कम है। तो आप सभी को पता है जो यूआर की कट ऑफ जाती है वो लगभग 135 प्लस ही जाती है। मैं आपको एग्जैक्ट कट ऑफ नहीं बताऊंगा, जैसा कि वीडियो के थंबनेल पेज पर लिखा हुआ था, मैं आपको कट OFF Range बताऊंगा, यानी कि रेंज, इस रेंज के अंदर अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं, आंसर की आ चुकी है, आप सभी को पता है, तो आप कहीं ना कहीं टीयर टू के लिए सेलेक्ट किए जा सकते हैं। तो अगर मैं यूआर की बात करता हूँ, कट OFF Range, अगर मैं यूआर की बात करता हूँ तो अगर आपके 135 प्लस मार्क्स बन रहे हैं या फिर आपके 140, ये मैं रो मार्क्स की बात कर रहा हूँ, रो मार्क्स आपके इतने अगर बन रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं एक सेफ कैटेगरी के अंदर आ रहे हैं, टीयर टू में आपको चांस मिल सकता है। ओबीसी की अगर मैं बात करता हूं तो 130 प्लस से 140 या फिर इसको आप 45 भी कर सकते हैं, क्योंकि यूआर की कभी ना कभी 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 ऐसा होता है कि ज़्यादा चली जाती है और ओबीसी के लिए आप ये रेंज मान सकते हैं। वहीं अगर मैं बात करता हूं एससी या फिर एसटी की, और ईडब्ल्यूएस की जो आपकी कट ऑफ है वो ओबीसी के सिमिलर ही यानी कि अराउंड बराबर ही जाती है, तो इसकी कट ऑफ मैं नहीं बता रहा, आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं, आधा एक नंबर कम या ज़्यादा। लेकिन अगर एससी की बात करता हूं तो एससी के अंदर कभी-कभी ऐसा होता है कि कट ऑफ बहुत ज़्यादा कम चली जाती है। वही सेम सेम सी बात अगर मैं एसटी के लिए करता हूं तो उसमें भी ऐसा होता है कभी-कभी कट ऑफ बहुत कम चली जाती है। तो इसके अंदर अगर आपके 110 प्लस मार्क्स, 110, 120 के अराउंड बन रहे हैं रो मार्क्स, तो कहीं ना कहीं आप सेफ हैं, टीयर टू के लिए आप चले जाएंगे। अगर मैं बात करता हूं एसटी के लिए तो 100 प्लस मार्क्स अगर आपके एससी में, एसटी में सॉरी बन रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप एक सेफ कैटेगरी की तरफ जा रहे हैं। अब मैं बात करने वाला हूं उन कैंडिडेट की जो उनके जो मार्क्स हैं वो जो प्रीवियस ईयर की कट ऑफ थी उनसे एक या दो मार्क्स ज़्यादा हैं। नॉर्मलाइजेशन में किसको कितने नंबर मिलेंगे अभी इसके बारे में मैं बात नहीं करूंगा। ये जो मैंने सब चीज़ बताई है ये रो मार्क्स के अकॉर्डिंग बताई है।
रो मार्क्स आपके इतने अगर हैं तो आप डेफिनेटली टीयर टू के लिए सिलेक्ट किए जाएंगे। अब बहुत से कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका जो कट ऑफ से है एक मार्क्स ज़्यादा आएगा, दो मार्क्स ज़्यादा आएगा, तो वो स्किल टेस्ट की तैयारी करें या ना करें। तो मैं सिर्फ उनसे यही बोलता हूँ कि स्किल टेस्ट की तैयारी आपको करनी चाहिए, भले ही आप उतने जोश से ना कीजिए जैसे कि आपका एक या दो नंबर ज़्यादा है, क्योंकि फाइनल में जो कट ऑफ है वो थोड़ी सी हाई हो जाती है, नंबर बढ़ जाते हैं, लेकिन फिर भी आप करते रहिए, क्योंकि नेक्स्ट ईयर जब आपका एग्ज़ाम आएगा, नेक्स्ट ईयर आपका जब एग्ज़ाम होगा तो स्किल टेस्ट वहाँ पर आपको पचास परसेंट आता होगा। स्किल टेस्ट के अंदर आपका क्या है, वही आपका एस लेटर है, यानी कि पचास परसेंट आप उसको जानते होंगे, बाकी के पचास परसेंट को आप इजीली कर पाएंगे। और जब आपका हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आप इनकी रिवीजन भी बहुत अच्छे तरीके से कर पाएंगे। वहीं अगर आप स्किल टेस्ट को छोड़ देते हैं, स्किप कर देते हैं कि मेरे मार्क्स कम हैं, तो आपको हंड्रेड परसेंट को विद इन टाइम के अंदर ही, अब वो एक मंथ दे आपको या दो मंथ दे आपको, उसके अंदर ही हंड्रेड परसेंट को करना होगा। अब आपको मैंने दोनों चीज़ें समझा दी हैं, आपको बेनिफिट किस में है, बेनिफिट किस में नहीं है, तो आप इसको समझ सकते हैं। वहीं अगर मैं बात करता हूँ 2022 के स्किल टेस्ट के बारे में, तो 2022 का अगर आपका स्किल टेस्ट की अगर मैं डेट की बात करता हूँ, skill test date, तो इस वीक के अंदर आपका जो है रिज़ल्ट अनाउंस हो जाएगा। उसके बाद आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक मंथ का समय मिल सकता है अपने स्किल टेस्ट के लिए, इससे ज़्यादा समय नहीं मिलेगा क्योंकि ऑलरेडी सब चीज़ें बहुत लेट होती हैं। तो एसएससी भी अब जो डेट पब्लिश करता है उसी पर अपना जो है काम करवा लेता है, तो आप एक महीना मानकर चल सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको समय नहीं मिलेगा स्किल टेस्ट के लिए। इस वीडियो में मैं आशा करता हूं कि आप, मैंने आपके सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर कर दिए होंगे। मैंने आपको कट ऑफ रेंज भी बता दिया है, कट ऑफ रेंज भी बता दी है, रिजल्ट डेट भी बता दिया है, skill test date भी आपको मैंने बता दिया है, और जिन कैंडिडेट के कट ऑफ से एक या दो मार्क्स ज़्यादा हैं उनके लिए क्या सॉल्यूशन है वो भी मैंने इस वीडियो में बता दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना आप वीडियो को बंद ना कीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।